नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant सोरेन ने धर्मपत्नी कल्पना सोरेन संग जेसवा दीपावली मेला का किया उद्घाटन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand IAS vice association JESWA की ओर से राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित पाँच दिवसीय दीपावली मेला का शुक्रवार को उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सामाजिक सरोकार के जिस संकल्प और उद्देश्य के साथ यह संस्था आर्थिक एवं सामाजिक रूप से लाचार और जरूरतमंद की सहायता कर रही है, दीपावली मेला उसी कड़ी का एक हिस्सा है। जेसवा के सामाजिक सरोकार का दायरा और बढ़े, इसलिए शुभकामनाएं देता हूं। इस मौके पर वीर नारी सम्मान व सहायता राशि भी दी गई। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जरूरतमंदों और लाचार लोगों की मदद अथवा सहायता करना हमारे देश की सभ्यता और संस्कृति में रचता बसता है। कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के दौरान पूरे देश में जिस तरह विभिन्न संस्थाएं लोगों की मदद करने के लिए सामने आई, उनकी जितनी तारीफ की जाए कम है। किसी ने गरीबों और जरूरतमंदों को मुफ्त में खाना खिलाया तो किसी ने दवाइयाँ उपलब्ध कराई। सत्रह अक्टूबर को किसानों के खाते में पीएम किसान का मिलेगा पैसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दीपावली से पहले देश भर के किसानों को खुश करने जा रहे हैं। सत्रह अक्टूबर को किसानों के खाते में पीएम किसान सम्मान निधि के पैसा ट्रांसफर करने जा रहे हैं। इस दिन पीएम किसान के तहत पंजीकृत किसानों के बैंक अकाउंट में दो हज़ार रुपये की बारहवीं किस्त आ जाएगी। बता दें, सीएससी के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से शुक्रवार को यह सूचना दी गई है। भारत सरकार की इस संस्था ने ट्वीट किया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 अक्टूबर को दिन में 11 बजे पीएम किसान की बारहवीं किस्त जारी करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी 17 अक्टूबर को देश की राजधानी नई दिल्ली के मेला ग्राउंड से पीएम किसान सम्मेलन को संबोधित भी करेंगे। इसी दिन Jharkhand समेत देश भर के किसानों के बैंक खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए पीएम किसान की बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये ट्रांसफर करेंगे। Jharkhand के कृषि मंत्री ने ऊर्जा मंत्रियों के सम्मेलन में बिजली समस्या उठाया। Jharkhand के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने उदयपुर में विद्युत और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रियों के सम्मेलन में कहा है कि डीवीसी द्वारा समय समय पर ऊर्जा के बकाया को लेकर राज्य में बिजली की कटौती की जाती है, जबकि राज्य सरकार का पैसा कोयले के रॉयल्टी के रूप में लगभग एक लाख छत्तीस हज़ार बयालीस करोड़ रुपए के पास बकाया है। उन्होंने केंद्रीय मंत्री से अनुरोध किया है कि ऊर्जा के बकाये को कोयले के रॉयल्टी से काट कर बाकी रकम राज्य को दे दी जाए। केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार उन्हें लिखित रूप में इन सारी बातों को दे, जिनके बाद वह केंद्रीय कोयला मंत्री से बात कर उनके समाधान का रास्ता निकालेंगे। बता दें, Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने सम्मेलन में पीएम कुसुम योजना में हो रही किसानों की परेशानी का भी मुद्दा उठाया है।
Jharkhand के सात अमृत शहरों में होगा पेयजल सर्वेक्षण। भारत सरकार के आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने स्वच्छ सर्वेक्षण के बाद अब पेयजल सर्वेक्षण की दिशा में बड़ा कदम उठाते हुए सभी राज्यों के सहयोग से देश के चार सौ पचासी अमृत शहरों में पेयजल सर्वेक्षण कराने का निर्णय लिया है, जो इस वर्ष के नवंबर माह से प्रारंभ हो जाएगा। इसको लेकर केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय के विशेषज्ञों की टीम ने राज्यों और अमृत शहरों के पदाधिकारियों के साथ कार्यशाला और प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू कर दिया। इसी क्रम में शुक्रवार को राज्य सचिवालय के सभागार में बिहार के 27 अमृत नगर निकाय और Jharkhand के सात अमृत नगर निकायों के पदाधिकारियों को पेयजल सर्वेक्षण से जुड़ी अहम जानकारी दी गई। दीपावली और छठ को लेकर सिमडेगा में शांति समिति की बैठक। दीपावली और महापर्व छठ को लेकर सिमडेगा थाना परिसर में शांति समिति की बैठक हुई। बैठक में उपस्थित बीडीओ अजय कुमार रजक ने कहा है कि सिमडेगा शहर काफ़ी छोटा है, यहाँ के लोग हमेशा से सौहार्दपूर्ण माहौल में रहे हैं, इसलिए इस माहौल को बिगाड़ने न दे। शांति समिति की बैठक में सभी समुदाय के लोग उपस्थित थे। बैठक में विशेषकर महापर्व छठ के अवसर पर शंख नदी जाने के रास्ते की मरम्मत के अलावा वाहनों के ठहराव को लेकर विशेष रूप से चर्चा की गई। साथ ही महापर्व छठ के दौरान एक ही स्थल पर पूजन सामग्री लोगों को व्यवस्था कराने की मांग की गई। इस पर बीडीओ अजय कुमार रजक ने सभी लोगों से मिलजुल कर पर्व त्यौहार मनाने की अपील की। उन्होंने कहा है कि क्षेत्र में अमन चैन रहेगा तो हम खुशहाल रहेंगे। आपकी योजना आपकी सरकार में सीएम ने चाईबासा में 670 करोड़ की सौगात दी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चाईबासा के गोइल केरा में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में कहा है कि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन पूरे राज्य में किया जा रहा है। कार्यक्रम का कैसे संचालन किया जा रहा है उसे देखने और जानकारी लेने आपके बीच समय समय पर आ रहा हूं, ताकि जान सकूं कि योजना का लाभ आपको मिल रहा है या नहीं। इस क्रम में उन्होंने चौंसठ सौ पचपन योजनाओं का शिलान्यास एवं इक्यावन योजनाओं का उद्घाटन किया। बता दें कुल 670 करोड़ रुपए की योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन किया गया। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि पिछले वर्ष भी हमने सरकार आपके द्वार कार्यक्रम शुरू किया था, उसी तरह इस वर्ष भी दो चरणों में कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। सरकारी स्कूल के बच्चे अब भी आ रहे पुरानी ड्रेस में स्कूल। Jharkhand सरकार की ओर से शैक्षणिक सत्र 2022-23 में सरकारी स्कूलों में बच्चों की ड्रेस में बदलाव किया गया। इस संबंध में 18 जुलाई 2022 को राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेजकर अलग अलग कक्षाओं के लिए नए सिरे से निर्धारित ड्रेस के मापदंड की जानकारी दी थी। इक्कीस सितंबर को राज्य परियोजना निदेशक ने एक और पत्र जारी कर छात्र छात्राओं के स्वेटर का रंग निर्धारित करने की जानकारी दी। इसके तहत सभी कक्षाओं के छात्र छात्राओं के लिए स्वेटर का रंग आसमानी नीला होगा, लेकिन पूर्वी सिंहभूम जिले में अक्टूबर के दूसरे हफ्ते तक सरकारी स्कूलों में अधिकांश बच्चे पुरानी ड्रेस में आ रहे हैं, नई ड्रेस की खरीद नहीं हो सकी है।
अंकिता मामले में शाहरुख पर Jharkhand हाईकोर्ट सख्त। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में dumka के अंकिता हत्याकांड मामले में स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद केंद्र और राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने राज्य सरकार से पूछा है कि किन परिस्थिति में अंकिता को dumka से Ranchi लाया गया, इस घटना में अंकिता कितने प्रतिशत जल गई थी। वहीं अदालत ने केंद्र सरकार से भी पूछा है कि देवघर एम्स में बर्न वार्ड है या नहीं। इसके अलावा एम्स में आम मरीजों के लिए अन्य कौन कौन सी सुविधाएँ उपलब्ध है। अदालत ने इन बिंदुओं पर केंद्र व राज्य सरकार को शपथ पत्र के माध्यम से जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। मामले की अगली सुनवाई चार नवंबर को होगी। बता दें कि इस मामले में Jharkhand हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए डीजीपी को भी तलब किया था। सरजू राय की भाजपा में वापसी की अटकलें तेज। पिछले विधानसभा चुनाव में तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास को हराने वाले पूर्व मंत्री सरजू राय की भाजपा में वापसी की चर्चा तेज है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ताओं में उनकी लगातार उपस्थिति और दो दिन पूर्व विंध्याचल में संघ प्रमुख मोहन भगत से मुलाकात के बाद ऐसी अटकलें लगाई जा रही है। उल्लेखनीय है कि पिछले विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं मिलने के कारण सरजू राय ने भाजपा से नाता तोड़ दिया था। उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़कर पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट से चुनाव हराया था। सरजू राय ने हाल ही में जमशेदपुर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विजयादशमी उत्सव कार्यक्रम में भी उपस्थिति दर्ज कराई थी। पंकज मिश्रा का उनतीस तक बढ़ी हिरासत। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपित हाई कोर्ट के अधिवक्ता राजीव कुमार, मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, नौकरशाहों के करीबी प्रेम प्रकाश और सहयोगी बच्चू यादव को ईडी कोर्ट में पेश किया गया। अदालत ने सभी की न्यायिक हिरासत की अवधि उनतीस अक्टूबर तक बढ़ा दी है। सभी को जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ईडी कोर्ट में पेश किया गया। Hemant सरकार ने केंद्र पर लगाए गंभीर आरोप। उदयपुर में ऊर्जा क्षेत्र की समस्या और सुझाव को लेकर शुक्रवार से आरंभ हुए सम्मेलन में Jharkhand की ओर से मजबूती से पक्ष रखा गया। मंत्री बादल ने राज्य का प्रतिनिधित्व करते हुए सवाल किया है कि केंद्र सरकार द्वारा डीवीसी के बकाया मद में सीधे खाते से राशि कट जाती है, लेकिन Jharkhand की रॉयल्टी का बकाया नहीं दिया जाता। एक लाख छत्तीस हज़ार बयालीस करोड़ रुपए केंद्र के पास बकाया है। उन्होंने केंद्र से अनुरोध किया है कि ऊर्जा के बकाया को कोयले की रॉयल्टी से काट कर बाकी रकम राज्य को दे दी जाए। सम्मेलन में सुझाव दिया गया है कि राज्य सरकार लिखित रूप में इन सारी बातों को दे, जिनके बाद कोयला मंत्री से बात कर उनके समाधान का रास्ता निकाला जाएगा। नदियों में बालू उठाव पर संकट बरकरार। एनजीटी द्वारा घाटों से सीधे बालू उठाव पर रोक की सीमा भले ही 15 अक्टूबर को समाप्त हो रही हो, लेकिन इसके बाद भी पलामू जिले में बालू संकट के जारी रहने की पूरी संभावना है, क्योंकि अब तक Jharkhand खनिज निगम की तरफ से बालू घाटों की बंदोबस्ती नहीं की गई है। दूसरी तरफ बालू तस्करों को मालामाल होने की छूट मिल जाएगी। वे खनन विभाग और पुलिस प्रशासन की मिलीभगत से बालू की तस्करी करेंगे।
बता दें, पलामू जिले में एक भी बालू घाट की बंदोबस्ती नहीं की गई है। वहीं यहां के दर्जन भर लाइसेंसधारियों के पास बालू का स्टॉक समाप्त होने को है। इस स्थिति में सरकार के अगले दिशा निर्देश तक सरकारी, सामुदायिक या निजी कार्य के लिए बालू का संकट जारी रहना स्वाभाविक बताया जा रहा। राज्य सरकार ने Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम को बालू घाटों की बंदोबस्ती की जिम्मेदारी सौंपी है, लेकिन अब तक बंदोबस्ती की प्रक्रिया भी नहीं शुरू हुई है। रांची मास्टर प्लान के लिए सुझाव आपत्ति पत्र 16 जनवरी तक लिया जाएगा। रांची नगर निगम की ओर से रांची मास्टर प्लान के लिए सुझाव और आपत्ति देने की समय सीमा बढ़ा दी गई है। अब शहरवासी 16 जनवरी तक इससे संबंधित आपत्ति एवं सुझाव निगम के मेल आईडी पर भेज सकते हैं या फिर निगम के अपर नगर आयुक्त कार्यालय में लिखित तौर पर दे सकते हैं। निर्धारित तिथि के बाद इस संबंध में किसी भी आवेदन पर विचार नहीं होगा। बता दें, अपर नगर आयुक्त कुंवर सिंह पाहन ने बताया है कि रांची के मास्टर प्लान दो हज़ार सैंतीस के तहत जोनल डेवलपमेंट प्लान तैयार कराए जाने के क्रम में आपत्ति और सुझाव आमंत्रित किए गए थे। स्कूल में परीक्षा के दौरान कपड़े खुलवाकर की जांच, छात्रा ने किया आत्मदाह। Jharkhand के जमशेदपुर में शारदा मणि गर्ल्स हाई स्कूल में फर्स्ट टर्म एग्जाम के दौरान नौवीं कक्षा की छात्रा रितु मुखी को स्कूल ड्रेस खुलवाकर जांच की गई। परीक्षा के बाद छात्रा ने घर जाकर स्कूल ड्रेस में ही खुद को आग के हवाले कर लिया। छात्रा नब्बे प्रतिशत तक जल चुकी है। उसे एमजीएम अस्पताल ले जाया गया, जहां से उसकी गंभीर हालत को देखते हुए उसे टीएमएच भेज दिया गया। इस दौरान गांव के लोगों ने एमजीएम में जमकर हंगामा किया और प्रबंधन के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। मालगाड़ी में आग लगने से कई ट्रेनें फंसी। Jharkhand के गिरिडीह जिले के सरिया प्रखंड स्थित हजारीबाग रोड रेलवे स्टेशन पर लोहे की सिल्ली लेकर दुर्गापुर से गाजियाबाद जा रही मालगाड़ी ट्रेन के पहिए में बीते रात अचानक आग लग गई। इस दौरान एक्सेल भी टूट गया, जिससे मौके पर बड़े हादसे के संकेत नजर आने लगे। हालांकि ट्रैकमैन, गार्ड और ड्राइवर के सूझबूझ से बड़ा हादसा टल गया, लेकिन इस दौरान मौके पर अफरा तफरी की स्थिति बन गई। पहिए में आग लगने के कारण मौके पर मौजूद सभी लोग घबरा गए। हालांकि रेलवे कर्मियों की तत्परता की वजह से बड़ा हादसा होते होते टल गया। जनजातीय युवतियों का तीसरा जत्था बेंगलुरु के लिए रवाना। Jharkhand के विभिन्न जिला से चयनित युवतियों का तीसरा जत्था शुक्रवार को जनजातीय कार्य मंत्रालय के मंत्री अर्जुन मुंडा की पहल पर रोजगार के लिए टाटा नगर से बेंगलुरु के लिए रवाना किया गया। टाटा नगर रेलवे स्टेशन पर रवाना होने से पहले युवतियों ने केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के प्रति आभार व्यक्त किया। बता दें, केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा की पहल पर होसुर में टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के लिए चयनित जनजातीय युवतियों का तीसरा जत्था टाटा नगर से बेंगलुरु के लिए रवाना किया गया। टाटा नगर से इस बार उनहत्तर युवतियों को ट्रेन से बेंगलुरु के लिए रवाना किया गया है। तमिलनाडु के होसुर स्थित टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में इन युवतियों का चयन हुआ है।
धनबाद में दस हजार की नौकरी के लिए पीजी अभ्यर्थियों ने लगाई लाइन। धनबाद में बेरोजगारी का आलम बढ़ता ही जा रहा है। इसका अनुमान इसी से लगाया जा सकता है कि जमशेदपुर स्थित Syndec company India private company limited के द्वारा शुक्रवार को नियोजन कार्यालय में लगाए गए भर्ती कैंप में दस दस हजार की नौकरी के लिए पीजी पास अभ्यर्थियों ने भी लाइन लगाई थी। पूछे जाने पर सबने अपने अपने दर्द की दास्तां सुनाई। कोई शादी करके तीन वर्ष से बेरोजगार है तो किसी के पिता अब धरती पर नहीं है और घर चलाने की जिम्मेदारी उसी की है। उन्होंने कहा है कि पीजी पास करके बैठा हूं मगर नौकरी नहीं मिल रही, ऐसे में जो भी मिल जाए वह सब सही है। दरअसल नियोजन कार्यालय में शुक्रवार से तीन सौ बासठ पदों के लिए भर्ती शुरू हुई है। 26 अक्टूबर से Jharkhand बिहार की महिला अग्निवीरों की बहाली। अग्निपथ योजना के तहत Jharkhand बिहार की महिला अग्निवीरों की बहाली प्रक्रिया 26 अक्टूबर को पटना के दानापुर में होगी। इसमें दोनों ही राज्यों के अस्सी हजार अभ्यर्थी शामिल होंगे। बहाली के लिए Jharkhand के 24 जिलों से अभ्यर्थियों ने join Indian army dot N I C dot in पर आवेदन किया है। अग्निवीर योजना के लिए 17 से 23 साल की युवतियों को आवेदन करना था। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 9 अगस्त से 7 सितंबर तक हुआ था। रजिस्ट्रेशन के बाद आवेदनों की स्क्रूटनी हुई। इसके बाद एडमिट कार्ड भेजे जा रहे हैं। बता दें, बहाली प्रक्रिया में शामिल होने के लिए लेजर प्रिंटर से ब्लैक एंड व्हाइट डाउनलोड किया हुआ एडमिट कार्ड, मैट्रिक या बारहवीं का पंजीकरण कार्ड, प्रवेश पत्र, मूल अंक तालिका, बोर्ड का प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, एनसीसी तथा स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, 20 नवीनतम रंगीन फोटो दस्तावेज के मूल तथा दो अभिप्रमाणित प्रति भी साथ लेकर जाना है। नेतरहाट विद्यालय में नामांकन की प्रक्रिया शुरू। Jharkhand के सबसे प्रतिष्ठित सरकारी विद्यालय लातेहार स्थित नेतरहाट आवासीय विद्यालय में अगले शैक्षणिक वर्ष के लिए नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस आवासीय विद्यालय में कक्षा छः में नामांकन के लिए शनिवार से ऑनलाइन एवं ऑफलाइन दोनों माध्यम से आवेदन भरे जाएंगे। आवेदन की अंतिम तिथि तीस नवंबर निर्धारित की गई है। नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा उनतीस जनवरी को सभी प्रमंडल मुख्यालयों में संबंधित जिलों के विद्यार्थियों के लिए आयोजित की जाएगी। बता दें, इस बार भी प्रवेश परीक्षा एक स्तरीय होगी। यह परीक्षा एक पाली में अढ़ाई घंटे की होगी, जिसमें सौ अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। शिक्षा मंत्री ने केंद्र से पूछा, किस गजट से कुर्मी को एसटी से बाहर किया। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कुर्मियों को अनुसूचित जनजाति में शामिल किए जाने की मांग पर चल रहे आंदोलन पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने इस मुद्दे पर केंद्र सरकार पर जबरदस्त हमला बोला। पूछा कि कुर्मियों को किस गजट के जरिए एसटी से बाहर निकाला गया, केंद्र सरकार इसका जवाब दे। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि कुर्मी आदिवासी ही हैं, अगर वे आदिवासी नहीं हैं तो उनकी जमीन सीएनटी में कैसे है। उन्होंने कहा है कि केंद्र को इस बात का जवाब देना होगा, यह राज्य सरकार का मुद्दा नहीं है। अगर राज्य सरकार से लोग मदद मांगेंगे तो हम उनकी मदद करेंगे। आदिवासी का दर्जा दिए जाने की मांग को लेकर चल रहे कुर्मियों के आंदोलन से जुड़े बातचीत सवाल के जवाब में जगरनाथ महतो ने ये बातें कही है। धन्यवाद।